अगर माथ करेंगे at anode तो anode पर क्योंकि यह जिंग का कंटेनर है तो जिंग का oxidation होगा जिंग से जनेन 2 प्लस में और यह दो electron रिलीज हो जाएंगे आक्सिडेशन उड़ाए एनोड पे एड कैथोड की बात करेंगे तो कैथोड पर MnO2 और यह MnO2 जो है वो रियक्ट कर लेगा इससे अमोनियम प्लॉराइड के आयन से अमोनियम आयन से और यहां पर यह कनवर्ट हो जाएगा प्लस 4 ऑक्सिडेशन नमबर से Mn2O3 प्लस 3 ऑक्सिडेशन नमबर में यहां पर टू मोल्स ले लेंगे तो Mn2O3 बन जाएगा और टू मोल NnH4 प्लस के लेंगे तो यह 2Ns3 का कर लेगा और साथी साथ में वाटर एच्टू और यहां पर हैं तो मिधरी दो एलेक्ट्रों एड कर देंगे यह रिडक्शन को श्रू कर लेगा और और रियक्शन हो जाएगी इन सेल्स की रोजी जो रेंज होती है वह 1.24 से लेकर 1.5 वोल्ट तक उल्ट